Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी लाइफ में मस्त होंगे। आप सभी को प्रणाम, नमस्ते। तो चलिए vlog शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं, मतलब बासी रोटी बची हुई थी मेरे पास, तो उसको मैंने खूब सारा घी लगा के फ्राई किया है। मतलब एकदम क्रिस्पी फ्राइड पराठा है, गर्मा गर्म देखिए भाप भी निकल रहा है, धुआं से कैमरे में हेजी हो जा रहा है। और उस पराठे के साथ मैंने ले लिया है एक अंडा फ्राई कर ली हूँ, साथ में हरी मिर्च का अचार है और चाय है। और देख रहे हैं ये जो बासी रोटी है ना, इसको एकदम कड़क फ्राई की हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, मछली फ्राई कर रही हूँ। डिनर और लंच दोनों इसी से हो जाएगा, दो लंच में हो जाएगा, दो डिनर में हो जाएगा। इसी का करी बनाऊंगी, राइस बनाऊंगी। तो और साथ में ना आज थोड़ा घर का सफाई में भी लगी हुई हूँ, थोड़ा इधर काम कर रही हूँ, थोड़ा रूम में कर रही हूँ। ब्लॉग बन नहीं पा रहा है ढंग से और हुलिया भी बिगड़ा हुआ है, इसीलिए मैं सामने भी नहीं आ रही हूँ। एनीवेज देखें, थोड़ा सा ये सब दिखा दे रहे हैं क्योंकि इसके बाद है ना आज शाम को आदि की मैम भी आएंगी, तो मैं थोड़ा निकल जाऊंगी बाहर, क्योंकि आदि की मैम आने से बाहर ही चली जाती हूँ, अदरवाइज़ फिर वही किचन में बैठना पड़ता है। तो बाहर चले जाएंगे, फिर रास्ते में ही घूमते फिरते चाय वाय कहीं पी लेंगे, आपसे बातें करेंगे, इसी तरह से ब्लॉग बन जाएगा। फिर रात को लौटेंगे तो फिर यही ब्लॉग एडिट करके डालेंगे, यही सोची हूँ। इसीलिए घर में क्या दिखाऊंगी, ये सब खाना बनना, सफाई हो रहा है, यही सब चल रहा है घर में। तो कर लूँ घर का सारा काम वाम, फिर बाहर निकलूँ तब फिर बाकी आगे का vlog कंटिन्यू करूँगी। बने रहिएगा vlog पे।
तो चलिए आज आपको दिखाते हैं vlog में कि अक्सर अक्सर जब होता है कि आदि की मैम आई हुई हूँ और मैं बाहर चली जाती हूँ तो कैसे टाइम स्पेंड करती हूँ कि मैम जब चली जाएंगी उसके बाद मैं घर लौटूंगी। तो सारा टाइम क्या करती हूँ उसमें से हर रोज़ एक्चुअली अलग-अलग चीज़ें होती रहती हैं, लेकिन आज क्या हो रहा है चलिए वो सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगी। तो सबसे पहले मैं सियालदा से होते हुए बहू बाज़ार की तरफ पैदल जा रही हूँ यहाँ पे। और ये सियालदा का कोले मार्केट नाम का एक मार्केट है, सब्जी मार्केट है बहुत बड़ा, और समझिए कि सब्जियों का होल सेल मार्केट है। यहीं से जो है ना कोलकाता के अलग-अलग जगहों पे मानिक तल्ला में जो सब्जियां मिलती हैं, या फिर बेलेघाटा हो गया, या फिर कोलकाता के और भी दूर-दूर के एरिया में जहाँ भी सब्जी मंडी बैठती है ना, तो वो सारी सब्जियां जो है यहीं सियालदा के कोले मार्केट से होलसेल में लोग ले जाके बेचते हैं बाज़ारों में। तो उसी बाज़ार से होते हुए मैं पैदल ही निकली हूँ, बहू बाज़ार तक पैदल ही जाऊँगी। मतलब, अ, मुझे टाइम स्पेंड करना है एक्चुअली ना, तो अगर मैं कोई रिक्शा ले लूँ या ऑटो ले लूँ जल्दी जल्दी पहुँच जाऊँगी, फिर समय कैसे बीतेगा, और मैं घर तभी जाऊँगी जब मैम चली जाएंगी। तो इसीलिए मुझे काफ़ी टाइम स्पेंड करना है, तो यही सोच के पैदल जाती हूँ।
भले ही मेरे पाँव में दर्द भी रहे, लेकिन समय थोड़ा बिताना है, इसीलिए पैदल चल के जा रही थी। और यहाँ आसपास में कहीं पे ना कुछ कीर्तन हो रहा था, राम जी का भजन बहुत अच्छा सुनाई दे रहा था आवाज़ बिल्डिंग से, तो वही मैं घूम घूम के देख रही थी कि कहाँ पे ऐसा कीर्तन वीर्तन हो रहा है कि बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। और ये क्योंकि ये एक होलसेल मार्केट से होते हुए गुज़र रही हूँ ना, तो आप समझ सकते हैं बहुत ज़्यादा शोर शराबा यहाँ पे होते रहता है। सब्जियाँ लोड होती हैं ट्रक्स वगैरह में भी, कुछ साइकिल वैन में, तो मतलब बहुत ज़्यादा चहल पहल, बहुत ज़्यादा शोर शराबा होता है। तो वहाँ पे अगर कुछ बोलूँगी भी ना, बात करते हुए जाऊँ तो भी वो अच्छे से आएगा नहीं रिकॉर्डिंग, क्योंकि इतना आसपास में शोर मचाते हैं लोग। तो इसीलिए मैं सोची थी कि बस कैमरा ऑन करके चलती जाऊँ और वॉइस ओवर जो है वो बाद में दे दूँगी। तो चलिए, जब तक मैं पहुँचती हूँ अपने फ्रेंड के पास तब तक मैं आपको बताती हूँ साड़ियों का जो लाइव की उसका क्या रिस्पॉन्स मिला है। आप लोगों को बोली थी ना, अच्छा बुरा पॉजिटिव नेगेटिव जो भी होगा आप लोगों को सभी कुछ बताऊंगी कि साड़ियाँ बिक रही हैं अच्छे से या नहीं बिक रही हैं, उसी पे डिपेंड भी करेगा कि आगे मैं काम को आगे बढ़ाऊँ कि नहीं बढ़ाऊँ। तो एक लाइव तो मैंने यूट्यूब पे किया है, इसके अलावा एक लाइव मैंने फेसबुक पे भी किया है। और दोनों लाइव करने के बाद रिस्पॉन्स ये है कि लाइव के पहले जो है दो साड़ियाँ मेरी निकल गई हैं, सेल हो गई हैं, लेकिन लाइव के बाद अभी तक ऐसे क्वेरीज़ हुई हैं कई सारी फेसबुक पे भी यूट्यूब के थ्रू भी कि कौन सी साड़ी कैसी और अच्छे से फ़ोटो चाहिए, ये सब इस तरह की चीज़ें क्वेरी हुई है, लेकिन लाइव के बाद अभी एक भी साड़ी नहीं बिकी है। तो ओवरऑल में अभी जब से साड़ी शुरू की मतलब लाइव, तो समझिए सिर्फ दो साड़ी ही मेरी सेल हो गई है। बाकी मैं समझती हूँ कि एक दिन के लाइव में कहाँ से ही होगा बोलिए, तो थोड़ा और समय देना होगा, दो तीन लाइव और करूँ और भी कलेक्शन कुछ दिखाऊँ, उसके बाद देखते हैं रिस्पॉन्स क्या है वो पता चलेगा। तो ये देखिए इतना शोर शराबा था ना, रोड से जा रही थी तो अब मैं फुटपाथ पे आ गई हूँ और फुचका वाला का दुकान जो है वो बस पहुँचने ही वाली हूँ। ये देखिए पहुँच गई फुचके वाले भैया के पास और यहाँ पे फुचका खाती हूँ, अच्छा लगता है मुझे। तो ये देखिए कैमरा जो है ना फुचका स्टॉल जो दुकान है उसी में एडजस्ट कर रही हूँ ताकि मैं जब फुचका खाऊँ तो कर सकूँ। ऐसे ही करती हूँ जब मतलब कई जगह जाने से हर जगह तो आदि नहीं रहता है ना मेरे संग, तो मैं ऐसे ही जगह जगह एडजस्ट करके वो सब सोची कि आज थोड़ा सा आप लोगों को दिखाऊं कि कैसे कैमरा लगा देती हूँ, उसके बाद खाना शुरू कर रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे खा रही हूँ तो कैमरा सही से हुआ नहीं है, मतलब मेरा फेस कट रहा है। तब फिर मैंने क्या किया ना कि थोड़ा और पीछे जा जा के खा रही थी। ऐसे बहुत कुछ करना पड़ता है, मतलब फुचका ले ले रही थी कटोरी में, इसके बाद बहुत पीछे चली जा रही थी ताकि मेरा फेस दिखाई दे, तब थोड़ा सा ठीक से हो रहा था, अदरवाइज़ कट रहा था। चाहती तो इसको एडिट करके हटा देती, जब पूरा फेस दिख रहा वही दिखाती, लेकिन आप लोगों को एक्चुअली दिखाना चाहती थी कि देखिए कितना मुश्किल होता है शूट करना, लेकिन इसी तरह से किया जाता है। ये देखिए अब मैं देख के थोड़ा पीछे चली गई, तब जाके ठीक से दिखाई दे रहा है, लेकिन कैमरा जो है वो फुचके वाला, फुचके वाले जो भैया हैं उनके दुकान पे ही लगा हुआ है। तो इस तरह से फुचका खा ली और फुचका खाने के बाद थोड़ा सा ही आगे जाके आता है लिट्टी चोखा का दुकान, जो कि बड़े ही मज़े का लिट्टी होता है। लिट्टी का शेप हालांकि अलग होता है, गोल गोल सा नहीं रहता है, लेकिन बड़ा चटपटा होता है। चोखा चटनी एकदम यमी, मतलब जैसा आप घर में बनाते हैं ना वैसा। तो बाहर जब घूमना ही फिरना है, इतनी दूर पैदल चल के आई हूँ तो ऐसे ही खाते पीते मज़ा करते रहती हूँ। और आज तो खैर फ्रेंड के पास जाना है तो वहाँ चाय पी लूँगी, अदरवाइज़ बाहर किसी चाय के छोटे मोटे दुकान पे बैठ के आराम से बैठ बैठ के चाय वाय पीते रहती हूँ। और आसपास जो भी लोग हो ना, उन्हीं लोगों से थोड़ा बातचीत भी कर लेती हूँ। तो इसीलिए ना कभी-कभी हेल्प हो जाता है, कुछ लोगों को फ़ोन भी पकड़ा देती हूँ कि मेरा शूट कर दीजिए। तो इसी तरह से काम चलता है जब आदि नहीं जाता है मेरे साथ, कोई ना कोई लोगों को थोड़ा सा पकड़ा देती हूँ फ़ोन। हालांकि रिस्क भी रहता है, पता है जब मैं दूर से पैदल चल के आऊँ या कुछ फ़ोन किसी को पकड़ाऊँ तो डर भी लगता है, अगर मेरा फ़ोन लेके कोई भग गया तो बस कल्याण ही हो गया। लेकिन थोड़ा रिस्क तो लेना ही पड़ता है, अब हर कोई थोड़े ना बुरा होता है, तो इसीलिए इसी तरह से काम चलता है। देखिए फुचका भी खाना मेरा हो गया और कितना जो मैं बकबक कर रही हूँ आप लोग भी परेशान हो जा रहे होंगे। चलिए इसके बाद चलते हैं लिट्टी की दुकान पे
और अब खा लेते हैं गर्मा गर्म लिट्टी। लिट्टी जो है ना बड़े मज़े का होता है, एकदम देसी घी में चुपड़ के पूरा लिट्टी जो देते हैं, साथ में चोखा होता है और चटनी होती है और साथ में ये देखिए मिर्च होती है, हल्का सा मसाला और नमक के साथ फ्राई की हुई मिर्च। ये देखिए चोखा, चटनी, यहाँ पे मैं कई बार लिट्टी खा चुकी हूँ। और ये देखिए कोयले की आंच पे घी गरम हो रहा है, उसी गरम घी में लिट्टी को डुबो के साथ में चोखा, ये हरी मिर्च और ये चटनी डाल के जो मज़ा आता है ना, वो तो बस जो खाए उसी को पता चले। तो इसको मैं खा लूँगी जल्दी जल्दी से। और यहाँ पे तो खैर एक भैया भी हैं तो उनको पकड़ा दूँ या तो कभी रख दूँ, ऐसे बहुत तरह से करती हूँ काम। देखिए यहाँ भी फ़ोन ऐसे रख दी तो ज़रूरी नहीं है कि आदि जब मेरे पास रहेगा तभी मैं शूट कर पाऊँ। वैसे भी वो जो ट्राईपॉड वगैरह काफ़ी कुछ होता है ऐसा ऐसा इंस्ट्रूमेंट की, मतलब अकेले भी कोई इंसान अगर निकले ना तो vlog आराम से बन जाता है। ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि किसी को रहना ही पड़ेगा मेरे पास शूट करने के लिए तभी कुछ होगा। देखिए कैमरा आराम से रखा हुआ है, मैं आगे पीछे हो ले रही हूँ, आप लोगों को बता दे रही हूँ कि स्वादिष्ट है बहुत ये लिट्टी। और इसी तरह से मेरा शूट हो जाता है, क्योंकि रोज़ के रोज़ काम करना है तो फिर आदि को हर जगह लेके जाऊंगी तो होगा नहीं, क्योंकि उसके एग्ज़ाम्स है, उसकी पढ़ाई है, मैम आएंगी, तो इसीलिए अकेले ही निकल लेती हूँ और इसी घूम फिर के। लेकिन यही है कि पाँव में दर्द रहता है ना, और इतना पैदल वैदल चलते चलते और ज़्यादा दर्द हो जाता है पाँव, और साथ में व्लॉगिंग करते करते मेरा हाथ का भी हालत ख़राब रहता है। शाम होते होते वैसे ही कई दिनों से तबीयत ख़राब हो जा रही थी, लेकिन क्या करूँ,
ये देखिए पहुंच गई अपने फ्रेंड के पास और यहीं पे मिल गया है गर्मा गर्म चाय, बढ़िया सा एकदम घर का बना हुआ, तो वही पी रही हूँ। देखिए मेरी एक उंगली में ना चोट लग गया, इसीलिए आपको दिख रहा होगा कि एक उंगली ऐसे सीधी रखी हूँ, बैंडेड लगाई हूँ, चोट लग गया था थोड़ा सा इसी वजह से। तो यहाँ चाय वाय पिए, काफ़ी देर बैठ के बात किए और जब देखे कि मैम के जाने का समय होने लगा है तो फिर निकल गए। और वापसी के समय ये देखिए काली माँ के दर्शन किए, आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और काली माता के दर्शन करते हुए फिर उसी रास्ते से जहाँ से आई थी ना सियालदा के कोले मार्केट से, तो वहीं से होते हुए वापसी के लिए निकल पड़े। और जाते हुए आदि ने फरमाइश की थी कि मेरे लिए किट कैट लेके आइएगा, तो यहीं एक दुकान से उसके लिए चॉकलेट ली। इसके बाद फिर पैदल पैदल जाते हुए बहुत दूर पैदल मतलब जाना पड़ता है, तब जाके सियालदा स्टेशन आता है। फिर वहाँ से ऑटो लेके वापस घर की ओर, और घर की ओर जाते हुए कुछ सब्जियाँ वगैरह भी ले ली थी। ये जो होलसेल मार्केट है यहाँ से सब्जी ले ली थी। और ये देखिए आटा चक्के की दुकान पे आ गई हूँ, यहाँ से एक किलो आटा भी मैंने ले लिया, तब पहुँची हूँ घर।
तो फ्रेंड्स आ गए घर और vlog जो है वो यहीं पर ख़त्म करेंगे। कैसा लगा है ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अच्छा लगा है तो वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे आने वाले व्लॉग्स को देखने के लिए। तो चलिए आज यहीं तक, फिर मिलूंगी कल एक नए vlog के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a good day.